हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम आपसे Press council of India की तरफ से आई हुई वैकेंसी के बारे में बात करेंगे दोस्तों, जिसके एडवर्टाइजमेंट की डेट एक जनवरी 2021 की रखी गई है। तो चलिए दोस्तों, इसमें वैकेंसीज़ के बारे में बात करते हैं कि इसमें कितनी वैकेंसीज़ आई हुई हैं एंड इसमें कौन सी पोस्ट के लिए वैकेंसी दी गई है। तो दोस्तों, इसमें Assistance Section Officer के लिए चार वैकेंसीज़ आई हुई हैं, जिसमें इसको कैटेगरी वाइज यूआर के लिए दो, ओबीसी के लिए एक एंड एसटी के candidate के लिए एक वैकेंसी रखी गई है दोस्तों। एंड दोस्तों, यहाँ पे बात करें सैलरी पैकेज की, तो इसमें पर मंथ नौ हज़ार तीन सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ तक का सैलरी पैकेज यहाँ पे रखा गया है। प्लस यहाँ पे जीपी यहाँ पे बयालीस सौ ऐड किया जाएगा। चलिए दोस्तों, अब देख लेते हैं यहाँ पे क्वालिफिकेशन की, इसमें कितनी क्वालिफिकेशन मांगी गई है। तो इसमें bachelor degree की क्वालिफिकेशन यहाँ पे मांगी गई है। कोई भी bachelor degree का candidate इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है दोस्तों। एंड साथ में यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री के candidate, degree in law and degree in diploma के candidate भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अब देखते हैं यहाँ पे एज लिमिट की कि इस वैकेंसी में एज लिमिट कितना ही रखी गई है। तो इसमें मिनिमम बीस साल एंड मैक्सिमम तीस साल की यहाँ पे अपर एज लिमिट निर्धारित की गई है दोस्तों। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं यहाँ पे रिलैक्सेबल एज की कि इस वैकेंसी में रिलैक्सेबल एज कितनी रखी गई है। तो इसमें एसटी के candidate के लिए पाँच साल की रिलैक्सेबल एज है, ओबीसी के candidate के लिए यहाँ पे तीन साल की है, पीडब्ल्यूडी प्लस यूआर के candidate के लिए दस साल की, पीडब्ल्यूडी प्लस ओबीसी के candidate के लिए तेरह साल की and PWD plus ST SC के candidate के लिए यहाँ पे पंद्रह साल की रिलैक्सेबल एज रखी गई है। दोस्तों दोस्तों यहाँ पे एक सर्विसमैन के candidate के लिए तीन साल की रिलैक्सेबल एज दी गई है। चलिए दोस्तों, अब ये देख लेते हैं यहाँ पे एग्ज़ाम शेड्यूल की कि इसमें किस तरह का आपका एग्जामिनेशन पैटर्न होगा। दोस्तों, इसमें पहले एग्जामिनेशन में आपके चार चार सब्जेक्ट के एग्ज़ाम लिए जाएंगे, जिसमें पहला होगा जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का, जिसमें पचास क्वेश्चंस पूछे जाएंगे दोस्तों एंड इनमें मिनिमम पचास अंक दिए जाएंगे। दोस्तों, इसमें सेकंड क्वेश्चन है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का, जिसके लिए पचास जिसमें क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों और इसमें भी टोटल मार्क्स पचास दिए जाने हैं। दोस्तों, नेक्स्ट पेपर है यहाँ पे जनरल अवेयरनेस का, जिसके लिए पचास क्वेश्चन दिए जाएंगे एंड इसमें मार्क्स भी पचास रखा गया है। दोस्तों, अगला पेपर है यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशंस का, जिसके लिए पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों एंड टोटल मार्क्स यहाँ पे पचास दिए जाएंगे। दोस्तों, इसमें ड्यूरेशन का टाइम तीन घंटे का रखा गया है, यानी कि आपको तीन घंटे में अपना एग्ज़ाम क्वालिफाइड करना होगा। दोस्तों, यहाँ पे सेकेंड एग्ज़ाम में आपके descriptive paper in Hindi and English का एग्ज़ाम लिया जाएगा दोस्तों, जिसमें essay, letter, application, E T C questions पूछे जाएंगे, जिसमें मिनिमम हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों एंड इसमें टाइम अलाउंसमेंट साठ मिनट का रखा गया है, यानी कि आपको साठ मिनट में अपना पेपर ख़त्म करना पड़ेगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट की कि इस वैकेंसी में इंपॉर्टेंट डेट क्या रखी गई है। तो इसमें एक जनवरी 2021 की इसकी स्टार्टिंग डेट है और इस फॉर्म को सबमिट करने की क्लोजिंग डेट यहाँ पे एक फरवरी 2021 की रखी गई है दोस्तों। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इस वैकेंसी के बारे में और भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इसके लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको notification की लिंक मिल जाएगी, जिसके थ्रू आप इन्फॉर्मेशन को, जानकारी को अच्छी तरह से ले सकते हैं दोस्तों। तो thank you for watching and listening. And दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।